हेलो एवरीवन, ये Fourier series का सेकंड पार्ट है। आई होप आप पहला पार्ट देख चुके होंगे। आ, उसमें मैं बेसिक कवर कर रहा था, इसमें भी आ, बेसिक ही कवर करूँगा थोड़े। तो यहाँ तक बात पहुँच चुकी थी, हमें हमें पता चल गया था सिग्नल एक्स टी है, तो हम उसका आ, उसकी प्रॉपर्टी लगा के उसकी कोएफिशिएंट्स को फाइंड कर, कर सकते हैं। नेक्स्ट इसी तरह का एक और एग्जाम्पल देखते हैं, फिर देखते हैं किस टाइप का हाँ, क्या होता है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं, एग्जाम्पल टू। अगर एक्स टी हमारा अगेन, मैं एक्स टी को अगेन रियल ले रहा हूँ, ठीक है। हमने मान लिया ये दे रखा है cos cos t plus cos two t sine three t, इस टाइप से कोई सिग्नल दे रखा हमें, ठीक है। ये तो सिग्नल रियल है, हमें पता है ना। अगर रियल है तो इस वाली प्रॉपर्टी को फॉलो करेगा। देखो मैं प्रूफ करके दिखाऊंगा, ये यही सब आएगा, ये वाली प्रॉपर्टी को फॉलो करेगा। मैंने सिग्नल सिग्नल की पता चल गया वो रियल है, ठीक है। रियल है तो मैं पहले ही पता चल गया, प्रॉपर्टी ये लगाएंगे हम और फाइंड कर लेंगे। तो देखो इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, एक्सपोनेंशियल के टर्म में लिखो, क्या हो जाएगा एक्सपोनेंशियल के टर्म में। चलो यहाँ पे वन और ऐड कर लो, चलो टू ऐड कर लो, जो भी अच्छा लगे। तो यहाँ पे हो जाएगा टू प्लस, इसको क्या लिख सकता हूँ मैं, ई की power J T plus E की power minus J T divide by two. इसको क्या लिख सकता हूँ, ई की power J two T plus E की power minus J two T divide by two. इसको क्या लिख सकता हूँ, ई की power J three T minus E की power minus J three T divide by two J, ठीक है। इसको अगर मैं अलग अलग करके लिखूँ तो किस टाइप से लिखा जाएगा, वन बाई टू ई की power J T, one by two E की power minus J T, one by two E की power J two T, one by two E की power minus J two T, ये हो जाएगा वन बाई टू जे ई की power J three T minus one by two J E की power minus J three T. इतना लिख लिया। अभी हमें हार्मोनिक नहीं पता चले, तो हार्मोनिक पता होने के लिए पहले मुझे चाहिए ओमेगा नोट, तभी तो मैं यहाँ से ओमेगा नोट की टर्म में बनाऊंगा। तो ओमेगा नोट क्या हो जाएगा मेरा, यहाँ पे इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी है वन, यहाँ पे टू, यहाँ पे थ्री, ठीक है। यहाँ पे देखो ओमेगा ओमेगा वन जो दे रखा हमें दे रखा वन, ओमेगा टू टू दे रखा, ओमेगा थ्री थ्री देखा, ठीक है, रेडियन पर सेकंड में ये। तो ए, हम क्या करते हैं, इससे टाइम पीरियड निकालते हैं, पहले टी वन निकालो, टी टू निकालो, टी थ्री निकालो, देन उनका ओवर ओवर पीरियड, देन उसके बाद क्या निकालते हैं, फ्रीक्वेंसी निकालते थे। लेकिन इतना बड़ा काम नहीं करेंगे हम, डायरेक्ट यहाँ से इसका जी सी जी सी डी निकाल लेंगे। किसका, ओमेगा वन का, ओमेगा टू का ओम, और ओमेगा थ्री का, ठीक है। इतना लंबा प्रोसेस नहीं करेंगे, पहले इससे टाइम पीरियड में चेंज किया, देन ओवरऑल टाइम पीरियड निकाला, देन ओमेगा निकालेंगे, हम डायरेक्ट भी फाइंड कर सकते हैं। तो इनका जीसीडी निकालना वन टू थ्री का, जीसीडी यानी एचसीएफ, क्या एचसीएफ वन टू थ्री का एचसीएफ क्या आएगा, एचसीएफ क्या आएगा वन टू थ्री का वन ही आ जाएगा, ठीक है। एचसीएफ तो निकालना आता होगा, इतने तो मैं एक्सपेक्ट, इतना तो ये आता ही होगा, छोटी क्लास की बात है, ठीक है। तो एस सी ये वन आ गया, यानी हमारा जो फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी है ओमेगा नोट वो आ गई वन रेडियन पर सेकेंड। अब जब हम उसको लिखेंगे इनके कंपोनेंट को, वहाँ पे ओमेगा नोट की जगह वन रखना, फिर उसको चेंज करके के की टर्म में ले आना, ठीक है। तो X T is equals to कितना आ गया, टू प्लस, पहले वाले टर्म को लिखो वन बाई टू ई की पावर जे ओमेगा नोट आता था, देन ओमेगा नोट की जगह लिखा मैंने वन, देन आता था के, के की जगह अगर मुझको जे टी लिखना है तो यहाँ पे क्या लिखना पड़ेगा, वन टी, ठीक है। ये सेम हो रहना चाहिए, इसमें कोई चेंज नहीं होना चाहिए, बस हम इसको लिख कह सकते हैं, बस ये देखना। यहाँ पे ओमेगा नोट आया, यहाँ पे के की वैल्यू आई, देन टी, ठीक है। तो यहाँ पता चल गया के की वैल्यू वन है यहाँ पे। आगे देखो ऐसे इस वाले को कैसे लिखेंगे, नेक्स्ट वाले को वन बाई टू ई की पावर जे, यहाँ पे ये माइनस है, पहला आया ओमेगा नोट, देन के, के की वैल्यू मुझे क्या रखनी चाहिए कि ये माइनस में बना रहे, तो माइनस वन टी। ऐसे इस वाले को लिखो वन बाई टू ई की पावर जे ओमेगा नोट की वैल्यू वन है, के की जगह क्या लिखूं मैं कि ये टू या ये टू टी रहे बना रहे, तो मुझे टू लिखना पड़ेगा अंदर इस बार ब्रैकेट में, ठीक है। इस वाले के लिए लिखेंगे तो माइनस टू आ जाएगा, ऐसे ही वन बाई टू ई की पावर जे यहाँ पे one minus two T. Next इस वाले के लिए लिखो one by two J plus, यहाँ पे लिख दे रहा हूँ मैं नेक्स्ट लाइन में वन बाई टू जे ई की पावर जे ओमेगा नोट की वैल्यू ऑलरेडी वन आ चुकी है। अब मुझे ये थ्री जे थ्री टी रखना है तो मुझे ब्रैकेट में क्या लिखना पड़ेगा, थ्री टी। मैं ब्रैकेट में लिखता हूँ वो ये समझ लो वो के की वैल्यू है, minus one by two J E की power J one minus three T. तो यहाँ से अब मैं कंपेयर करके लिखता हूँ, कांस्टेंट टर्म क्या देता है सी जीरो, तो यहाँ से सी जीरो आ गया मेरा टू। नेक्स्ट ये कितना, ये वन है तो सी वन की वैल्यू कितनी आ गई, plus one by two. Next C minus one कितना आ गया, यहाँ से हमें दिख रहा है वन बाई टू।
आगे देखो ये कितना आ गया, सी टू कितना आ गया, one by two, C minus two कितना आया, वो भी वन बाई टू। यहाँ पे देखो ये कितना आया, सी थ्री कितना आया, वन बाई टू जे, और सी माइनस थ्री कितना आया, minus one by two J, ठीक है। या इसके अलावा और जो कोफिशिएंट होंगे वो क्या होंगे, all other Fourier series coefficient will be zero. उसके अलावा क्या होंगे, सारे Fourier series जीरो होंगे। Fourier series coefficient जो होंगे वो क्या होंगे, जीरो होंगे, ठीक है। तो इतने सारे Fourier series एग्जिट करेंगे हमारे, अगर हमारा सिग्नल आ, ये था, ठीक है। अब मैंने कहा था signal एक्स टी रियल है, तो देखो उसका कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट एग्जिट करेगा। जो सी वन का सी माइनस वन का कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट लो, तो वन बाई टू इसका कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट लिया तो कितना हो गया, वन बाई टू, सेम ही रहा, ठीक है। ऐसे यहाँ पे रहा, यहाँ पे देखो ये one by two C three का, तो सी माइनस थ्री का क्या होगा, सी माइनस थ्री का उसका कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट ले लो केवल इस वाले का, ठीक है। तो उसका कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट कितना आ गया, जे की जगह माइनस जे कर देते हैं तो minus one by two J. देखो प्रॉपर्टी पूरी फॉलो की है इसने, ठीक है, इसलिए वो जो प्रॉपर्टी मैंने बताई है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक, एक चीज़ और, ऐसे एक बार गेट में क्वेश्चन आया था, इसी टाइप का गेट में क्वेश्चन आ गया था, उसने कहा था कि if X T is real, उसने ये बात बोली थी, एंड गिवन था हमें सी थ्री कस टू, आज शायद इस टाइप का गिवन था थ्री प्लस जे फाइव, ठीक है। हमसे पूछा था फाइंड सी माइनस थ्री क्या होगा, तो हमारे जैसे ही इस पर नजर पड़ी ये जो लाइन है, तो हमें प्रॉपर्टी याद आई कि भाई साहब अगर ऐसा होता है तो एक्स टी रियल होता है तो, तो क्या कर सकते हैं हम, सी थ्री कस टू सी सॉरी सी के सी माइनस के का कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट लिख सकते हैं हम। हमें चाहिए सी माइनस थ्री का, तो मैं, मैं इसको और कैसे लिख लूँगा, सी दोनों तरफ कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट लिख करके लिख लूँगा ना मैं, तो ये हो जाएगा ये, तो के की जगह मैं, मैं थ्री डालता हूँ तो मेरा क्या आएगा, C minus three is equal to C three का कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट, सी थ्री का कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट लो। कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट कैसे लेते हैं, जो जे होता है उससे पहले साइन अपोजिट कर देते हैं, यहाँ पे प्लस है तो क्या हो जाएगा माइनस, तो सी यहाँ पे कितना आ जाएगा ये सी माइनस थ्री कितना आ जाएगा थ्री माइनस जे फाइव, ठीक है। तो ये गेट में क्वेश्चन आया हुआ था, भाई इतना करना था, विद इन ए सेकंड का क्वेश्चन था, ठीक है। तो आगे बढ़ाते हैं इसकी कहानी को, और नेक्स्ट पेज लेते हैं। अब बात यह थी कि, अ, जो सारे सिग्नल, अ, पीरियोडिक है, पीरियोडिक तो कोई भी हो सकता है, अगर वो पीरियोडिक, अ, पीरियोडिक है, अगर कन्वर्जेंट डाइवर्जेंट है, क्या उसका तब भी सिग्नल, अ, का Fourier series एग्जिट करेगा? आंसर है नहीं। जो, जो, अ, पीरियोडिक सिग्नल कन्वर्जेंट है ते केवल उन्हीं का ही, अ, Fourier series एग्जिट करेगा। तो Fourier series एग्जिट होने के, अ, मतलब जिन चीज़ का हम निकाल सकते हैं उसके होने के लिए, अ, कंडीशन है, उन कंडीशन को हम डिरिचलेट कंडीशन कहते हैं, ठीक है। तो condition for existence of Fourier series, ठीक है। तो Fourier series कब एग्जिट करेगी, मैं यहाँ पे लिखता हूँ, तीन पॉइंट है, इन, इन्हें हम डिरिचलेट कंडीशन भी कहते हैं। कब एग्जिट करेगी? सबसे पहले सिग्नल क्या होना चाहिए, एब्सोल्युटली इंटीग्रल होना चाहिए, ठीक है। हमारा एक्स टी क्या होना चाहिए, X T is absolutely integrable. इसका मतलब क्या हुआ, एब्सोल्युटली इंटीग्रल का मतलब क्या होता है, किसी पीरियड पे वो जब उसको इंटीग्रेट करें उसका आंसर क्या आना चाहिए, लेस देन इन्फिनिटी आना चाहिए, ठीक है। यानी वो सिग्नल स्टेबल होना चाहिए, अगर दूसरी भाषा में कहें तो। X T has finite maxima and minima in any one period, ठीक है। ये कह रहा है एक्स टी जो के, को, उसके जो पीरियड होते हैं एक्स टी के, वो पीरियोडिक सिग्नल के लिए तो हम बात करते हैं। अगर उसके कोई भी हम पीरियड सेलेक्ट करते हैं तो उसके पीरियड में फाइनाइट नंबर ऑफ मैक्सिमा और मिनिमा होनी चाहिए, ठीक है। Third part, X T has finite number of discontinuities in any one period and each that discontinuity should be finite.
तो इसने क्या कहा, किसी भी एक पीरियड को पकड़ा हमने फिर से पूरे सिग्नल में, कोई भी पीरियड हो उसमें जो जितनी भी डिसकंटिन्यूटी आई है वो सारी फाइनाइट होनी चाहिए, ठीक है। और वो क्या होनी चाहिए, फाइनाइट नंबर भी होनी चाहिए और वो डिसकंटिन्यूटी उसकी कुछ वैल्यूज भी होनी चाहिए। तो ये सारी कंडीशन है, ये क्या, ये ऑल कंडीशंस, ये क्या सफिशिएंट कंडीशंस है, ठीक है। These are all sufficient condition for existence of Fourier series, but not necessary condition. बस नेसेसरी कंडीशन नहीं है, ठीक है, ये उसमें आ सकता है थ्योरेटिकल पार्ट में। तो ये क्या सफिशिएंट कंडीशन है, बस ये है, अगर ये वाली कंडीशन हमारी सेटिस्फाई कर रहा है कोई सिग्नल तो हम क्या करेंगे, उसका Fourier series रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। ये नेसेसरी नहीं है लेकिन सफिशिएंट है। तो नेक्स्ट इससे करने वाले हैं हम इसके क्वेश्चन Fourier series पे। अभी पहले कॉम्प्लेक्स का पढ़ रहे हैं, कॉम्प्लेक्स एक्सपोनेंशियल का पढ़ रहे हैं, तो एक्सपोनेंशियल पे ही क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, ओके, थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आप प्रॉब्लम्स के साथ।